अस्सलामुअलैकुम guys, welcome back to our YouTube channel Tech Guide Wasim. तो आज की वीडियो में आपको बताएंगे अगर आपने JKSSB यानी JKP constable का फॉर्म फिल किया है तो आपने कुछ कॉमन मिस्टेक्स की हैं कि जैसे कि अपना नेम फिल करने में गलती की है, या आपने गोरखा कम्युनिटी कम्युनिटी में यस या नो कर दिया है, या आपने प्रेफरेंस डालने में कोई गलती की है, आपके पास फोटोग्राफ का एक्सपीरियंस नहीं था, या आपके पास टेन प्लस टू साइंस नहीं थी, वहाँ पे आपने प्रेफरेंस जो है टेली कम्युनिकेशन का भी दे दिया, तो उस केसेस में आप अपने फॉर्म को एडिट कर सकते हो या नहीं, ये आगे आपको पूरे डिटेल में समझाएंगे। और साथ में आपको ये भी समझाएंगे कि अगर आपने कोई कहीं अपनी कैटेगरी में गलती की है या आपने अपने डोमिसाइल नंबर या डेट डालने में गलती की है, तो उसी के ऊपर हम आगे पूरा डिस्कस करेंगे कि आप किस चीज़ को एडिट कर सकते हो और किस डिटेल्स को एडिट नहीं कर सकते हो। तो अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि और भी हेल्पफुल कंटेंट आप तक पहुंच सके। तो सबसे पहले अगर आपने अपने नेम या फादर्स नेम, ईमेल आईडी या mobile number, date of birth, या अगर आपको बताता है कि whether you are domicile of UT Jammu and Kashmir, आप यहाँ पे येस करते हो, उसके बाद आप अपना नंबर फिल करते हो तो आप कहीं गलती करते हो उसमें, तो इस केसेस में ऐसी डिटेल्स जो है वो एडिट नहीं होंगी, क्योंकि ये जो है आपकी बेसिक डिटेल्स है। अगर आप खुद फॉर्म फिल कर रहे हो तो प्लीज़ बी केयरफुल, अपना फॉर्म जो है केयरफुली फिल करो, या आप कहीं साइबर कैफ़े से या किसी कंप्यूटर वाले से फॉर्म फिल करते हो तो आप खुद वहाँ चेक करके डिटेल्स दो बार चेक करो कि आपकी डिटेल्स सही हैं। और साथ में आपको ये भी कंप्यूटर वाले को या किसी साइबर कैफ़े वाले को बताया करो कि हमारी डिटेल्स जो है अच्छे से फिल करो, क्योंकि अगर आप अपने डिटेल्स यहाँ पे गलत करते हो तो आगे जो है डिटेल्स कुछ एडिट हो जाती हैं। जब JKSSB edit option देगी, कुछ जो डिटेल्स हैं यहाँ पे एडिट होंगी, लेकिन कुछ जो डिटेल्स हैं यहाँ पे एडिट नहीं होंगी। तो अपना जो फॉर्म है केयरफुली फिल करा कराया करो। तो सबसे पहले बात की जाए आपका नेम, अगर कहीं गलती होती है आपके नेम में या आपने फॉर्म फिल कर दिया है, गलती कर दी है, तो उस केसेस में आपका नाम जब एडिट ऑप्शन आएगा तो ये जो है आपकी बेसिक डिटेल है, ये एडिट नहीं होगा। या आप अपने डोमिसाइल नंबर गलत डाल देते हो, डेट गलत डाल देते हो, तो उस केसेस में ऐसी चीज़ें जो बेसिक डिटेल्स है आपकी रजिस्ट्रेशन है वो एडिट नहीं होगी। आपको JKSSB के पास जाना होगा अपनी डिटेल्स के बारे में बोलने के लिए कि हमने जो है कुछ कॉमन डिटेल्स में गलती कर दी है, तो वहीं से आपका सुधार होगा। जब एडिट ऑप्शन आएगा तो कुछ डिटेल्स जो है आपकी एडिट होंगी और कुछ डिटेल्स आपकी एडिट नहीं होंगी। तो ये चीज़ आपको क्लियर कर देता हूँ मैं यहाँ कि आपकी जो कुछ डिटेल्स हैं यहाँ पे एडिट होंगी, जैसे आपका बेसिक डिटेल्स हैं, आपने डोमिसाइल नंबर गलत डाल दिया, अपना नेम गलत डाल दिया, फादर नेम गलत डाल दिया या मोबाइल नंबर गलत डाल दिया, तो वो जो केसेस हैं एडिट नहीं होंगे जब एडिट ऑप्शन आएगा। तो ये जो है आपके ऑफिशियल JKSSB official से ही आपको इन चीज़ों में करेक्शन करानी होगी अगर होता है तो। उसके बाद बात की जाए जैसे कि गोरखा कम्युनिटी की बात की जाए जैसे कि आपने अपने प्रेफरेंस डालते टाइम अपनी गलती की है तो ये जो चीज़ें हैं एडिट होंगी। तो यहाँ पे आपको जो प्रेफरेंस का मैं एक चीज़ बता दूँ, अगर आप टेली कम्युनिकेशन के लिए एलिजिबल हो, आपके पास साइंस है टेन प्लस टू, तो आप यहाँ पे एलिजिबल हो। अगर आपके पास आर्ट सब्जेक्ट है या कॉमर्स है या और कुछ है तो आप टेली कम्युनिकेशन के लिए एलिजिबल नहीं हो, तो इस पर आपको टिक नहीं करना है। अगर आपके पास फोटोग्राफर का एक्सपीरियंस है, आप उसके लिए एलिजिबल हो, आपने नोटिफिकेशन चेक किया है तो आप यहाँ पे टिक कर सकते हो। अगर आपने सबको टिक कर दिया है, फॉर्म फिल कर दिया है, तो भी आप इस चीज़ को जो है एडिट कर सकते हो, क्योंकि ये जो है बेसिक डिटेल्स नहीं है, ये जो है एडिट हो जाएगा बाद में जब JKSSB आपको एडिट ऑप्शन देगा, जो कुछ डिटेल्स यहाँ पे एडिट हो जाएंगी। उसके बाद बात की जाए यहाँ पे प्रेफरेंस की, तो आइटम प्रेफरेंस अगर आपने ऊपर नीचे दिया है तो इसका कोई इश्यूज़ ज़्यादा नहीं रहेगा। उसके बाद यहाँ पे जो फिजिकल स्टैंडर्ड आपको मांगा गया है, यहाँ पे आपको कुछ आपने इजी यहाँ पे मिस्टेक्स भी खुद की है। जैसे यहाँ पे आपको बताया गया है कि अगर आप गोरखा कम्युनिटी से बिलोंग करते हो या बोट ट्राइब से, आपको जो है मिनिमम हाइट रिलैक्स्ड मिलेगा दो सेंटीमीटर का। उसके बाद आपको यहाँ पे फिजिकल स्टैंडर्ड्स के बारे में बताया, जैसे कि आपकी हाइट पाँच फुट छः इंच होनी चाहिए, आपकी चेस्ट ग्रिथ बत्तीस होनी चाहिए, तो आपकी जो चेस्ट ग्रिथ है वो एक्सपेंडेड भी होनी चाहिए। तो यहाँ पे आपको यस ही करना था। अगर आपने फिर भी मिस्टेक कर दिया है, फॉर्म फिल कर दिया है, नो कर दिया, कोई मसला नहीं, एडिट ऑप्शन आएगा तो ये भी जो है आपका एडिट हो जाएगा, आप तब इसमें यस कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पे आपकी एजुकेशन डिटेल्स है, उसमें भी अगर आपने कोई गलती की है, मुझे नहीं लगता इसमें कोई गलती लगेगी, क्योंकि इसमें खाली आपको अपने मैक्सिमम मार्क्स चढ़ाने थे। फिर भी अगर आपने कोई गलती कर दी है तो आप इसको भी एडिट कर सकते हो। फ़ोटो और सिग्नेचर भी एडिट हो जाता है तो वो भी आप एडिट कर सकते हो। या आपने यहाँ पे अपनी कैडर डिटेल में कोई गलती कर दी है, जैसे कि प्रेफरेंस देना था, अगर आप टेली कम्युनिकेशन के लिए एलिजिबल नहीं थे, फोटोग्राफ के लिए एलिजिबल नहीं थे, आपने सारे सेलेक्ट कर दिए, तो ये भी जो है एडिट होंगी। और मैंने कुछ जो चीज़ें बताई है आपको एडिट नहीं होंगी, उसके लिए आपको JKSSB से कंटेक्ट करना पड़ेगा कि आपकी जो डिटेल्स है वो एडिट हो जाए। तो ये थी मेरी आज की वीडियो। अगर आपको फिर भी कहीं कोई प्रॉब्लम आ रही है, आप अपना फॉर्म फिल करते हो तो प्लीज़ बी केयरफुल, खुद फिल करती हो, जब आप रजिस्ट्रेशन करती हो उसके बाद आपके सामने फिर प्रीव्यू आता है, डिटेल्स अच्छे से चेक कर लिया करो दो बार तीन बार, टाइम ही जाएगा, आपका फॉर्म जो है वो रिजेक्ट नहीं होगा और ना ही आपकी कोई डिटेल्स गलत होंगी, क्योंकि आप अपने डिटेल गलत डालोगे बाद में आपको डीवी पे प्रॉब्लम हो सकती है जब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगी। तो जब भी आप फॉर्म फिल करते हो या साइबर कैफ़े से फिल करवाते हो तो आप वहाँ खुद बैठकर उनसे चेक करवाया करो कि आपकी जो डिटेल है वो सही है या आपने गलत डाल दी। तो ये थी मेरी आज की वीडियो। अगर वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching this video.